Weekly update episode 12 Pushpa 2 का teaser. Last weekly update video में हम बोल रहे थे कि 8 अप्रैल को allu arjun के बर्थडे है तो कुछ ना कुछ तो आएगा भाई। और लो जी, मेकर्स ने अब खुद कंफर्म कर दिया है कि 8 अप्रैल को pushpa 2 का टीजर आने वाला है। लेकिन भाई इतना जल्दी क्या बात है, मूवी रिलीज के 4 महीना पहले से टीजर को रिलीज कर रहे हैं। प्रमोशन स्ट्रेटेजी तो बहुत बढ़िया है, बस अब मूवी को पोस्टपोन मत कर देना, टाइम पर इस मूवी को रिलीज कर देना। बस 3 साल से इसका इंतजार कर रहे हैं भाई। खैर नेगेटिव नहीं सोचते, टाइम पर ये मूवी रिलीज होगा। और allu arjun के बर्थडे पर तो भाई बवाल मचेगा, क्योंकि उस दिन pushpa 2 का टीजर ही नहीं सुनने को मिल रहा है, allu arjun के एक और मूवी का भी अनाउंसमेंट होने वाला है। जैसे पहले आर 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 था, वैसे अब ए ए ए मतलब ट्रिपल ए, allu arjun, अटली और अनिरुद्ध बोला जा रहा है, इसे भी कंफर्म कर लिया गया है। और pushpa 2 के शूटिंग के बाद allu arjun सीधा इस मूवी के सेट पर जाने वाले हैं। भाई सोच कर देखो, allu arjun को जब अनिरुद्ध के म्यूजिक के साथ अटली स्क्रीन पर लाएंगे तो थिएटर का क्या हाल होगा, बवाल मच जाएगा भाई। allu arjun के एंट्री पर ही थिएटर में बवाल मच जाएगा। हाँ तो भाई सुनने को मिल रहा है 8 अप्रैल को इस मूवी का भी अनाउंसमेंट देखने मिलेगा। इस बात में कितना सच्चाई है पता नहीं, पर ये मूवी तो अब बन के रहेगा भाई, और हम इस मूवी के लिए बहुत एक्साइटेड है। आप बताओ आपको इस कॉम्बो के बारे में क्या कहना है। बाकी 8 अप्रैल का वेट करके देखते हैं, इसका अनाउंसमेंट होता है तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो pushpa 2 का टीजर तो आ ही रहा है। नेक्स्ट ajay devgn के dede pyar de 2 के बारे में तो आपको पता होगा, इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। हाँ तो अब इसके बारे में एक और खबर सुनने को मिल रहा है कि अजय पाजी अब जून से सिर्फ dede pyar de 2 का ही नहीं, son of sardaar 2 का भी शूटिंग स्टार्ट करने वाले हैं। अभी वो सिंघम अगेन और रेड 2 का शूटिंग कर रहे हैं। मई एंड तक इनका शूटिंग कंप्लीट होते ही वो इन दोनों मूवी का सीक्वल में लग जाएंगे। मतलब भाई आप समझ रहे हो, अभी कुछ सालों तक अजय पाजी को हाइप बनाने की और कोई जरूरत नहीं, क्योंकि जितना फ्रेंचाइजी के नंबर इनके पास पड़ा है उन सबका नाम लेते ही इंडस्ट्री में आग लग जाएगा। अभी देखो सिंघम अगेन आएगा, फिर रेड 2, dede pyar de 2, son of sardaar 2 और उससे भी आगे दृश्यम 3, धमाल 4, गोलमाल 5, मतलब देख रहे हो। अब आगे कैथी 2 आने के बाद ये भोला का क्या करेंगे पता नहीं, लेकिन मन बनाए तो ये शैतान का भी सीक्वल क्या पता बना सकते हैं। कितनी फ्रेंचाइज का लिस्ट है यार इनके पास। अब बताओ इन्हें और कोई हाइप बनाने की जरूरत है? भाई ये हाइप की दुकान लेकर बैठे हैं यार। अजय पाजी जिंदाबाद, आप वो तो एंटरटेनमेंट की कभी कमी नहीं होगी। बस वो No entry 2, इसके बारे में भी हम पहले बात कर चुके हैं और अब इसे लेकर ऐसा खबर आया है कि भाई इसमें 10 हीरोइन दिखने वाले हैं।
बोलो।
हाँ मतलब varun dhawan, Arjun Kapoor और दिलजीत दोसांझ डबल रोल भी करेंगे ना भाई। तो ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए मूवी में एक नया ट्विस्ट लाने के लिए वो ऐसा करने वाले हैं। लेकिन 10 हीरोइन सही है भाई। बोला जा रहा है इस मूवी का शूटिंग इसी साल दिसंबर से स्टार्ट होगा, ऐसा प्रोड्यूसर बोनी कपूर मैदान के प्रमोशन वाले इंटरव्यू में बोल रहे थे। और वो ये भी बोल रहे थे कि मिस्टर इंडिया 2 तो भाई बन के रहेगा, उसके लिए आप लोग चिंता मत करो, भले ही उसका बहुत सारे कास्ट चले गए हो, लेकिन फिर भी ये मूवी बनेगा, कैंसिल नहीं होगा। धीरे धीरे हमें इस रिलेटेड अपडेट भी मिलते जाएगा। मैं तेरा हीरो, जुड़वा 2 और कुली नंबर 1 के बाद अब फिर से हमें बाप बेटे की जोड़ी देखने मिलेगा एक और मूवी में। जी हाँ भाई लोग, varun dhawan और david dhawan मिलकर एक और मूवी बनाने जा रहे हैं, जो कि पूरी तरह से एक कॉमेडी मूवी होने वाला है। और इस मूवी को लेकर बोला जा रहा है कि इसे 2 अक्टूबर, अरे यार मतलब 2025 गांधी जयंती को रिलीज किया जाएगा।
2 अक्टूबर शनि।
भाई david dhawan तो बहुत बढ़िया मूवी बनाते हैं, लेकिन ये यूट्यूब चैनल स्टार्ट करके फिल्मों के बारे में रिसर्च करते ही हमें पता चला कि david dhawan के 90 से परसेंट फिल्म रीमेक है या किसी ना किसी मूवी से इंस्पायर्ड है। तो देखते हैं इस मूवी को वो कैसे बनाते हैं। आप पहले के जैसे मूवी कड़क बनाओ बस, बाकी रीमेक इंस्पायर्ड हो तो भी चल जाएगा, हमें तो बस एंटरटेनमेंट चाहिए। हाँ लेकिन भाई लोग इसका शूटिंग के बारे में कुछ कह नहीं सकते क्योंकि वरुण भाई अब बेबी जॉन में लगे हैं। ओके तो अब नेक्स्ट नितेश तिवारी के रामायण से एक तड़कता भड़कता अपडेट की भाई hans zimmer, जिन्होंने Pirates of the Caribbean, the Dark Knight trilogy, Inception, Man of Steel और ड्यून जैसे पता नहीं कितने सारे मूवीज में म्यूजिक दिए है, वो अब इस नितेश तिवारी के रामायण ट्रायोलॉजी में म्यूजिक देने वाले हैं, वो भी ए आर रहमान के साथ मिलकर। मतलब भाई देख रहे हो ये लोग जिस हिसाब से इसे बना रहे हैं ना भाई, अगर सब कुछ सही रहा तो ये ट्रायोलॉजी इंडियन सिनेमा में बनी सारी फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ने वाला है। भाई Dune, Pirates of the Caribbean और लायन किंग का भी म्यूजिक कंपोजर भाई, यकीन ही नहीं होता। खैर बाकी शूटिंग का अपडेट की देखे तो भाई दो अप्रैल से इसका शूटिंग स्टार्ट हो चुका है। जहाँ फर्स्ट शेड्यूल एक गुरुकुल सीक्वेंस का है। बोला जा रहा है यहाँ महर्षि वशिष्ठ श्री राम जी को लाइव लेसन दे रहे हैं और शायद यहाँ से इस ट्रायोलॉजी का कहानी शुरू होगा। रणबीर कपूर अभी सेट ज्वाइन नहीं किए, वो सेकंड शेड्यूल पर शूट पे आएंगे। और सनी पाजी के साथ यश की देखा जाए तो भाई वो शायद लास्ट में ही शूट के लिए आएंगे क्योंकि उनका ज्यादा सीन ट्रायोलॉजी का इस फर्स्ट पार्ट में होगा नहीं। पता नहीं कौन सा नशा फूक के वो लोग आर्टिकल लिखे थे कि बोल रहे थे रामायण का शूटिंग 2025 में जाके स्टार्ट होगा, और वो आर्टिकल पढ़ के हमने भी आप लोगों को ये बता दिया था क्योंकि उनके ऊपर भरोसा किया जा सकता था भाई। पर कोई नहीं, अब इसका शूटिंग चालू हो गया है गाइस और 2025 दिवाली पर ये मूवी आ रहा है। thalapathy 68 या कहीं the greatest of all time movie से अपडेट है कि भाई 13 या 14 अप्रैल को इस मूवी का फर्स्ट सिंगल आएगा और 22 जून थलपति के बर्थडे पर इस मूवी का टीजर आएगा, ऐसा बोला जा रहा है। वैसे बोला तो ये भी जा रहा है कि इसमें हमें बहुत बड़े बड़े मल्टीपल केमियो देखने मिलेगा, जिसमें से कि एक महेंद्र सिंह धोनी भी होंगे। हाँ मतलब ये इसमें क्या क्यों कैसे दिखेंगे ये पता नहीं, लेकिन ऐसा रूमर है, ऐसा बोला जा रहा है। पर आगे इस रूमर को लेकर और क्या क्या अपडेट आता है हम आगे आने वाले वीकली अपडेट वीडियोस में बात करेंगे। अभी के लिए इस मूवी को लेकर इतना ही अपडेट है। तो चलो अब इनका अगला मूवी के बारे में भी थोड़ा देख लेते हैं। thalapathy 69, भाई इस मूवी के लिए कितने डायरेक्टर के नाम लिया जा रहा था, कार्तिक सुब्बाराज, अटली, त्रिविक्रम, वेट्रीमारन, लेकिन ना उसमें से कोई नहीं निकले। अब बोला जा रहा है कि thalapathy 69 को डायरेक्टर एच विनोद बनाएंगे, जो मूवी की पॉलिटिक्स के ऊपर होगा और डीवीवी एंटरटेनमेंट इसे प्रोड्यूस करेगा। ऑफिशियल अनाउंसमेंट इसका नेक्स्ट मंथ बताया जा रहा है। ओपनिंग सेरेमनी जून में और दिसंबर तक इसका शूटिंग को कंप्लीट करके नेक्स्ट ईयर समर पर इस मूवी को रिलीज करेंगे, ऐसा बताया जा रहा है। लेकिन फिर भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आने तक हम इसका इंतजार करते हैं, उसके बाद हम इस मूवी के ऊपर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट सैंडी मास्टर, भाई इन्होंने पहले लोकेश कनगराज के विक्रम का स्टार्टिंग सॉन्ग में कोरियोग्राफी किया था, फिर आगे जाकर लियो मूवी में वो साइको का रोल किया था और अब जब रिसेंटली इन्हें एक इवेंट में पूछा गया तो वो बोल रहे थे कि Thalaivar 171 में भी ये काम करने वाले हैं। अब वो इसमें कोरियोग्राफी करेंगे कि एक्टिंग करेंगे ये तो पता नहीं, लेकिन हाँ इतना तो कंफर्म हो चुका है कि ये Thalaivar 171 में भी काम करने वाले हैं। भाई अगर ये एक्टिंग करते हैं तो लोकेश कनगराज इनका बहुत अच्छे से इस्तेमाल करेंगे यार, क्योंकि चॉकलेट कॉफी वाला सीन में वो ऑलरेडी इनका परफॉर्मेंस देख चुकी है। देखते हैं आगे इसके बारे में भी हमें पता चल जाएगा। वैसे Thalaivar 171 के बारे में तो हमें और भी बहुत से बातें करनी है, लेकिन थोड़ा सब्र करो, इसका टाइटल अनाउंसमेंट वीडियो को आने दो, फिर हम इसे लेकर बहुत चर्चा करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट भाई kanguva को लेकर एक अपडेट है कि इसे 10 लैंग्वेज के साथ थिएटर में रिलीज करने का प्लान बनाया जा रहा है और आने वाले 10 दिन के अंदर इसका डबिंग भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद वो लोग इसका रिलीज डेट को लेकर प्लान बनाएंगे और डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ बात करेंगे। बाकी अगर इसका ओटीटी रिलीज की देखा जाए तो भाई उसके लिए और 20 लैंग्वेज में इसका डबिंग किया जाएगा। मतलब जब ये ओटीटी में आएगा तो इसे 30 से ज्यादा लैंग्वेज में रिलीज किया जाएगा। भाई वर्ल्ड रिकॉर्ड बन जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ इसे हिंदी में ही रिलीज करेंगे ना, अपना लैंग्वेज में रिलीज किए तो भाई फिर लोचा हो जाएगा। नेक्स्ट kalki 2898 AD, भाई अब कंफर्म ये मूवी पोस्टपोन हो चुकी है। लेकिन खुशी की बात ये है कि जल्दी kalki मूवी से एक एनिमेटेड प्रील्यूड आने वाला है। अब ये प्रील्यूड नाम का वाला वो चीज है जो कि भाई हमें मूवी का बैक स्टोरी बताता है या जो भी दुनिया को हमें दिखाया जाने वाला है उस दुनिया से हमारा इंट्रोड्यूस कराता है, कुछ ऐसा ही समझ लो। एग्जाम्पल के लिए देखा जाए तो भाई प्रोमीथियस, ब्लेड रनर 2049 और एलियंस कवनेंट जैसे कुछ मूवी है जिनके आने से पहले की एक एक प्रील्यूड को रिलीज किया गया था, जिसमें कि उस मूवी का दुनिया के बारे में, कैरेक्टर के बारे में कुछ कुछ बताया गया था। और अब हमारे यहाँ kalki के साथ भी ऐसा पहली बार हो रहा है जिस मूवी का कि टीजर ट्रेलर से भी पहले प्रील्यूड आ रहा है। लेकिन बताया जा रहा है ये एक एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म होगा और ये शॉर्ट फिल्म जहां एंड होगा वहीं से kalki का असली कहानी शुरू होगा। मतलब सही में भाई अब इंडियन सिनेमा बदल रहा है। जैसे टाइटल अनाउंसमेंट का ट्रेंड लोकेश ने सेट कर दिया, वैसे ये प्रील्यूड का ट्रेंड शायद इंडियन सिनेमा में शायद नाग अश्विन से स्टार्ट होगा, नहीं? सही है भाई, अब तो इस मूवी के लिए एक्साइटमेंट और भी बढ़ रहा है। और हाँ बाकी आप इसका न्यू रिलीज डेट की चिंता भी मत करो, वो भी बहुत ही जल्द अनाउंस होने वाला है। और उसके बाद ये प्रील्यूड, टीजर, ट्रेलर, सॉन्ग्स भाई kalki से अपडेट की बारिश होने वाला है, तो तैयार रहना, ठीक है। ठीक है तो भाई बस ये था इस हफ्ते की फिल्मों से जुड़ी अपडेट को लेकर एक वीडियो। अब हम इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।